किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, आज मैं आपको एक ऐसे किसान की कहानी सुनाने जा रहा हूं जिसे देखकर शायद आप अपनी आंखों पर विश्वास न करें। जी हाँ, ये हैं भूपेंद्र चौधरी जी, जो कंझावली गांव और तहसील रामपुर मनिहारन जिला सहारनपुर के रहने वाले हैं। एक दिन ये मेरे फार्म पर आए सुबह ही सुबह और मुझसे कहा, त्यागी जी मेरे चार साल के पौधे हैं, सत्तर पौधे हैं चार वर्ष के, जो बीस बाई बीस पर लगे हुए हैं, और कुछ पौधे हैं मेरे दो साल के, जो भी वो भी बीस बाई बीस पर लगे हुए हैं। कि जो मेरे चार वर्ष के पौधे हैं कि मुझे मन कर रहा है कि उनको उखाड़ कर मैं दूसरे पौधे लगा दूं। मैंने उनसे पूछा कि क्या हुआ, ऐसा क्यों कह रहे हो? तो जब उन्होंने मुझे कहानी बताई तो मैंने उन्हें कहा कि देखिए आपके पौधे, मुझे विश्वास है, नब्बे प्रतिशत से अधिक विश्वास है कि वो ठीक हो जाएंगे, लेकिन आपको मुझे अपने फार्म पर ले जाना पड़ेगा। जब उन्होंने मुझे फार्म पर ले जाने की बात कही तो मैंने कहा कि मैं इसके लिए फीस, वो सहर्ष मुझे फीस देने के लिए तैयार हुए और उन्होंने मुझे बुलाया अपने फार्म पर।
तो फीस चार्ज कर।
किसान साथियों, जब मैं वहाँ पर गया तो मैंने देखा कि उनके पौधे बहुत बेढंगे ढंग से बढ़े हुए थे और उन्होंने उनकी जड़ों में इतनी मिट्टी चढ़ाई हुई थी, उसके बावजूद भी लगभग प्रत्येक पौधे पर उन्होंने बांस या किसी डंडी से सहारा दिया हुआ था ताकि वो डंडी नीचे न टूट जाए। प्रथम दृष्टि से देखने से ही मैं समझ गया और खेत की दशा देखकर समझ गया कि इनका मन उचट गया है और ये इन्हें बीमार समझकर काट देना चाहते हैं। किसान साथियों, सबसे पहले मैंने एक फावड़ा मंगाया और मैंने कहा कि इतनी जगह को छोड़कर पहले इस खेत की एक पेड़ के आसपास की सफाई कीजिए। जब वो सफाई करने लगे तो वो धीरे-धीरे काटने लगे। फिर मैंने फावड़ा लिया और मैंने कहा नहीं, इसे इतना गहरा और इतनी दूरी तक इसको साफ करो। जब वो खुदाई कर रहे थे उसके आसपास की, तो मैंने कुछ जड़ें उठाई। इन जड़ों में देखिए कि इन्होंने चार वर्ष से कभी भी इसमें खोरा नहीं लगाया। पहली कमी, चार वर्ष से कभी भी खोरा नहीं लगाया। किसान साथियों, खोरा लगाना होता है कि जो पौधे की द्वितीयक जड़ें हैं, जो भोजन वाली जड़ें हैं, उनको एक बार काट देना। चूंकि नई जड़ें निकलेंगी और जब आप उसमें खाद देंगे तो वो धीरे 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 बढ़ती जाएंगी और पौधे को पोषक तत्वों की पूर्ति कराएगी, जो भी आप खाद और पोषक तत्व लगाएंगे।
ये जड़ें दो इंच नीचे से लेकर आठ इंच तक होती हैं, लगभग छः इंच की मोटाई में होती हैं। इसलिए ज़मीन को आठ इंच तक काटना ज़रूरी है, लेकिन तने से कुछ दूर। ये दूरी इस बात पर निर्भर करती है कि आपके पौधे की उम्र क्या है। जैसे इनका पौधा देखिए तो मैंने लगभग दो से ढाई फीट जगह छुटवाई है उसमें, और वो मुझे इसलिए भी छोड़नी पड़ी कि पौधा इस तरह से फैला हुआ था कि मैं चाहता था कि अभी कम से कम दो महीने ये इसी अवस्था में रहे। तब मैंने उन्हें कहा कि आपका थोड़ा खर्चा होगा। उनसे मैंने पूरी बात पूछी, क्या दिया। उन्होंने सही ढंग से खाद भी नहीं दिया था, सही ढंग से पोषक तत्व भी नहीं दिए थे। तो मैंने उन्हें कहा कि आप पहला काम ये करिए, एक पेड़ का थावला अपने सामने बनवाया और कहा कि अब सभी पौधों के थाले इस प्रकार बनाएं और इस प्रकार गहरी खुदाई करें। कोई बात नहीं, इसमें निमाटोड है, हम इसको भी ठीक करेंगे। किसान साथियों, भूपेंद्र चौधरी की लगन और मेहनत से आज ये बाग अपने पूरे सवाब पर है। मैंने उनसे ये अवश्य कहा था कि हो सकता है चूंकि हमें पेड़ों की कुछ गहरी भी कटिंग करनी पड़ेगी, जो ये सत्तर पेड़ हैं इन पे फल कम आए। हमारा उद्देश्य था इसमें सर्दियों की फसल लेना। तो उसने कहा कि सर अगर इस बार फसल कम भी आई तो भी चलेगा, लेकिन कम से कम मेरे पेड़ बच जाएं और अगले साल हो, के लिए तैयार हो जाएं। तो उन्हें मैंने दो काम बताए। एक बताया कि इसके जड़ के पास सफाई करो और इसमें कुछ दवाई डालो। वो दवाई क्या है, कितनी मात्रा है, अमूमन मैं बताता रहता हूँ, लेकिन प्रत्येक किसान के खेत में बीमारी का किस रूप में है, कितनी भयंकर है, कितनी बड़ी बीमारी है, उस पर निर्भर करता है। और ये उसी तरह से करते चले गए जैसे जैसे मैं बताता चला गया। किसान साथियों, यहाँ एक बात मैं बताना आपको अवश्य उचित समझूंगा कि इसमें न मैंने वेलम प्राइम का प्रयोग किया, न मैंने निमिट्स का प्रयोग किया और न ही मैंने इसमें निस्टोड का प्रयोग किया। मैंने कई प्रयोग इन निमाटोड पर किए हैं और हम अपने सभी प्रयोग में, इसमें मैं विशेष रूप से नावेद जी का भी धन्यवाद करना चाहूँगा कि हम अपने सभी प्रयोग में सफल हुए हैं। केवल मेरे बाग में तिरसठ में से कुल पाँच पौधे ऐसे बचे जो मैं नहीं बचा सका, और वो भी उसका एक कारण मुझे पता चला कि ये पौधे क्यों नहीं बचे हैं। वो मैं फिर कभी आपके साथ साझा करूंगा। किसान साथियों, ये ज़रूरी नहीं है कि नीमाटोड पर आपने वेलम प्राइम दे दी या निमिष दे दी या निस्टोड दे दी या कार्बोफुरान दे दी, कोई भी दवाई दे दी। इसका बायो इलाज भी, सटीक बायो इलाज हमारे पास है।
लेकिन ये ज़रूरी है कि आप उसकी पहचान सही तरीके से कर लें। आप ये भी पहचान करें कि उसमें कोई फंगस तो नहीं है और पूर्ण रूप से उसका इलाज करें। और समय भी एक बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करता है कि समय क्या है। चलिए, मैंने इन्हें कहा कि आप दवाई डालिए और इन्होंने दवाई डाली। उसके बाद मैंने इन्हें कहा आप बोर्डो पेस्ट बनाइए। इन्होंने घर पर ही बोर्डो पेस्ट बनाया। और इनको मैंने एक बात और बताई कि जो भी कार्य आप करेंगे उसकी वीडियो और फोटो बनाकर मेरे को अवश्य भेजेंगे या एक आप फोल्डर बनाकर उसको संग्रहित रखेंगे। किसान साथियों, मुझे कई जगह इस प्रकार के किसान चाहिए। एक और किसान है मेरे इसी प्रकार के, वो भी, उन्हें भी, भी इसी प्रकार कार्य कर रहे हैं। अब देखिए, इन्होंने जब इसमें दवाई लगाई, फिर मैंने इनको कहा कि क्या आप इस पूरे खेत की पलटी पुलाव करा सकते हैं? कहते हाँ, मुझे उनको समझ आ गया चूंकि वो खेती करते थे। उन्होंने एक ट्रैक्टर मंगाया विशेष रूप से और उसकी गहरी जुताई कराई। किसान साथियों, अगर आपके बाग की साल में एक बार या दो साल में एक बार गहरी जुताई हो जाती है तो इसके दो फायदे होते हैं। पहला फायदा होता है कि आपके खेत की कैपिलरीज खुल जाती है, ताकि उसमें हवा का पूर्ण संचार होने लगता है। जब बारिश होगी तो पानी जितना भी होगा बहुत जल्दी आपकी ज़मीन में चला जाएगा। दूसरा फायदा यह होता है कि जितने भी जो हमारे शत्रु कीटाणु पनपते हैं उसके अंदर, वो धूप में सोलराइजेशन के कारण ख़त्म हो जाते हैं। पलटी पुलाव के बाद में इन्हें एक दवाई बताई, वो दवाई डाली उसमें और उसके बाद इसमें कहा कि पानी दे दीजिए। इन्होंने पानी दिया उसमें और पानी देकर छोड़ दिया। फिर इन्होंने इस पर रोटावेटर चलाया और रोटावेटर के बाद इन्होंने फिर इस पर ये आपकी टिलिंग करवाई और टिलिंग कर कर फिर छोड़ दिया इसको। किसान साथियों, ये फरवरी माह में कार्य शुरू हुआ था और उसी टाइम इस पर काफ़ी पत्ते भी आने लगे। जड़ें कट चुकी थी, नीमाटोड का काफ़ी आराम हो चुका था, नया नहीं बन रहा था, नई जड़ें शुरू हो चुकी थी और इसमें पत्ते आ गए थे। जब पत्ते आए तो मैंने कहा इनको छोड़ दीजिए, तो उसमें काफ़ी फ्लावरिंग भी आई। हमने फ्लावरिंग से पहले इसमें 15% यूरिया का 15 दिन के अंतराल पर दो बार स्प्रे किया ताकि हम उस क्रॉप को रेगुलेट कर सकें, यानी उस क्रॉप को कह सकें हमें अभी नहीं लेनी है। देखिए, इन्होंने स्प्रे किया और स्प्रे के बाद लगभग 5 मई के आसपास मैंने इन्हें कहा कि आज मैं आपके फार्म पर आ रहा हूँ। तो इन्होंने वे सब तैयारियां की थी, खाद भी लाकर रखा हुआ था, सब चीज़ थी और 3-4 जो कटिंग के इंस्ट्रूमेंट्स थे, जैसे स्केटियर था छोटे वाला, बड़े वाला था, एक आरी थी, वो लाए।
जब मैं गया तो पहले पेड़ की कटिंग मैंने की और जब बड़ी बड़ी शाखाएँ हम काटने लगे जो नीचे थी तो थोड़ा सा इनको दुख भी हुआ, पर इन्हें थोड़ी देर में जब दो पेड़ों की कटिंग हो गई तो इन्हें लगा कि हाँ ये बहुत अच्छा लग रहा। उसके बाद जो इन्होंने शाखाओं को रोकने के लिए सहारा दिया हुआ था सब हटाने लगे और मैंने इनको बताया कि ये कटिंग कीजिए, लेकिन ये भी कहा कि यहाँ पर फल आने के चांस नहीं है, यहाँ फल नहीं आएंगे, यहाँ फल आएंगे। हमने ऊपर से हल्की कटिंग करी, अनावश्यक शाखाओं को हटाया और फिर मैंने इन्हें कहा कि अब इसका थाला बनाइए। एक रिंग बनवाया और कहा कि जो मैंने खाद बताया है उस खाद का मिश्रण बनाइए और इस प्रकार इसमें डालिए। देखिए कितना सुंदर खेत लग रहा था उस टाइम। कमी सिर्फ एक थी कि पत्ते नहीं थे, बिल्कुल गंजा बाग था। तो इन्होंने मुझे बाद में बताया कि त्यागी सर लोग हंसने लगे थे, कहते ये आदमी पता नहीं किसे पकड़ लाए, पैसे अलग से ले रहा है और खेत काट कर फेंक दिया। मैंने कहा कोई बात नहीं, ये इन लोगों को अज्ञानी लोग हैं, इन्हें करने दो इस तरह से। अब देखिए जब खाद लगाया और इन्होंने पहला पानी लगाया तो जब इन्होंने मुझे फ़ोटो भेजने शुरू किए, कहने लगे सर इतने कल्ले आ रहे हैं, इतनी कलियां आ रही हैं कि मैं तो हैरान हूं देखकर। उसके बाद आपको याद होगा कि मई माह के अंत में एक बहुत तेज़ बारिश भी हुई थी और बहुत तेज़ हवा चली थी, उसमें काफ़ी पेड़ों को नुकसान हुआ था। तो अगले दिन इनका फ़ोन मेरे पास आता है और ये कहते हैं कि त्यागी सर सबसे पहले फ़ायदा ये हुआ कि एक भी पेड़ सब सही सलामत है, नहीं तो ये सारे पेड़ नीचे गिर चुके होते हैं इसमें। किसान साथियों, कटिंग का अमरूद में बहुत महत्व है। आप 20 बाई 20 पर लगाएं या 10 बाई 10 पर लगाएं, पौधे अधिक हों या कम हों, लगभग आमदनी उतनी ही होगी। केवल फ़र्क इतना होगा कि आपके फलों की गुणवत्ता बहुत अच्छी होगी, उनकी मेंटेनेंस में आपको आसानी होगी। अब देखिए इन्होंने जो फ़ोटो भेजे हैं कितने अच्छे हैं और नई कलियां कल्ले निकलने का इन सब का ये प्रमाण है कि नीमाटोड ख़त्म हो चुका है। एक बार फिर बताना चाहूँगा, न हमने वेलम प्राइम यूज किया, न हमने निमिट्स यूज किया और न हमने इसमें निस्टोड यूज किया। हमने जितने भी एक्सपेरिमेंट किए हैं वो बायो पर किए हैं और ये वाला एक्सपेरिमेंट किया है और दो एक्सपेरिमेंट हमने निस्टोड के भी किए हैं जिसमें हमें 98% सफलता मिली है। सिर्फ मेरे बाग में और एक और जगह पर थे जो बहुत ही पौधे ख़राब हो चुके थे, वो किसी कारण से नहीं हो सके, अदरवाइज 98% सक्सेस रेट है। किसान साथियों, अगर आप लगन से कोई काम करते हैं और आपको विश्वास है, मुझे बहुत से किसान भाई अपनी समस्या लिखकर भेजते हैं, लेकिन उन्हें देखकर मैं डिलीट कर देता हूं और उनका जवाब नहीं देता। 98% का मैं जवाब नहीं देता, चूँकि मेरे पास न तो इतना समय है कि मैं उनसे बात करूं और मेरे बार बार कहने पर भी मुझे उसकी पूरी जानकारी नहीं देते।
मुझे चाहिए आपका शेड्यूल क्या है, आप खाद कितना देते हैं, पौधे कब लगाए थे, पहला स्प्रे क्या किया था। अगर मैं लिख कर भी दिया मैंने कुछ भाइयों को तो भी वो पूरी बात नहीं बताते। इसका मतलब आपको इसमें कोई रुचि नहीं है, और जिस आदमी को रुचि नहीं होती मैं उसके उसको कोई सहायता नहीं कर सकता। कुछ भाई मुझे फार्म पर बुलाना चाहते हैं, मैं उसके लिए फ़ीस चार्ज करता हूँ, बुरा मत मानना। अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में जाइए, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कीजिए। इसकी फ़ीस है दो हज़ार रुपये प्रति वर्ष। आप सीखिए, जिस प्रकार स्कूल में एडमिशन लेकर आप सीखते हैं, यहाँ पर एक साल के अंदर आप बागवानी की बहुत बातें सीखेंगे। आपको फ़ायदा लगे आप एक साल के बाद बने रह सकते हैं, और अगर नहीं लगे तो आप छोड़कर जा सकते हैं। मुझे भीड़ नहीं चाहिए, मुझे वो किसान चाहिए जो शिक्षित होना चाहते हैं, जो कुछ करना चाहते हैं। चूँकि मेरा मिशन बहुत बड़ा है, जो अब दो साल बाद एक दूसरे फेज में आ रहा है। इस फेज में मैं दो बाग मैंने सेलेक्ट किए हैं और उन बागों में निश्चय किया है कि इनमें मैं देखता हूं कि किस हद तक इस साल बायो करने में सफल होता हूं। बायो अगर आप करते हैं, ऑर्गेनिक खेती आप करते हैं, तो आपको पहले दो साल अपने बाग में भरपूर गोबर की मात्रा डालनी पड़ेगी, गोबर बनाना पड़ेगा। आपने देखा होगा कि मैंने विभिन्न प्रकार से गोबर बनाया, उसको टेस्ट कराया, मैंने जीवामृत को टेस्ट कराया, मैंने वेस्ट डिकम्पोजर को टेस्ट कराया। ये टेस्ट सिर्फ इस मेरे अगले एक्सपेरिमेंट का आधार था और अब मुझे लगता है कि मैं इसमें सफल अवश्य होऊंगा। सफलता असफलता ऊपर वाले के हाथ में है, कर्म हम कर सकते हैं, लेकिन हर कार्य करने का एक ढंग होता है। अगर आप सुव्यवस्थित ढंग से करेंगे तो सफल अवश्य होंगे। किसान साथियों, भूपेंद्र चौधरी जी का नंबर मैं स्क्रीन पर दे रहा हूं, आप इनसे बात कर सकते हैं। जितने भी सहारनपुर के लोग हैं, बहुत दूर नहीं है, रामपुर से मात्र 9 किलोमीटर की दूरी पर है, बिल्कुल सड़क पर इनका बाग है। आप जाइए, अपनी आंखों से देखिए और इनसे पूछिए और तब मुझे कहिए कि हाँ ये काम क्या किया है। एक बात मैं और बताना चाहूँगा, मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता, मेरा इतना योगदान नहीं है, लेकिन मैं अपनी टीम का लीडर हूँ। मुझे एक टीम बनानी आती है, इसमें मेरी महारत है और मेरी टीम के सदस्य जिसे जिसे मैंने जो काम दिया हुआ है वो भरपूर सहायता करते हैं। उसमें नावेद भाई भी हैं, उसमें अमित जी भी हैं और उसमें कुछ और लोग जुड़ रहे हैं जो शीघ्र ही आपके सामने आएंगे। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।